तो दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि हाल ही में अमेरिका के Biden administration के तरफ से भारत को 31 MQ-9 प्रेडेटर ड्रोनों को भेजने को लेकर ग्रीन सिग्नल दे दिया गया है। और दोस्तों, अब ये ग्रीन सिग्नल के बाद जहां पे भारत और अमेरिका के बीच में इन ड्रोनों को लेकर डील के ऊपर हस्ताक्षर होगा, तो वहीं पे मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक ड्रोनों के खरीदारी के बाद शायद भारत के द्वारा अमेरिका से additional P eight I maritime surveillance एयरक्राफ्टों को भी खरीदा जाए। और दोस्तों, ऐसे ही मीडिया रिपोर्टों में दावा यह भी किया जा रहा है कि Biden administration के तरफ से MQ-9 deal के बाद अब फोकस एडिशनल P8I एयरक्राफ्टों के सेल के ऊपर रखा गया है। अब दोस्तों, Indian Navy को अगर देखा जाए तो Indian Navy ऑलरेडी करीबन 12 के आसपास P8I एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल कर रहा है, जो कि Indian Navy के द्वारा surveillance, reconnaissance and intelligence gathering even anti submarine warfare के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और इन 12 एयरक्राफ्टों को Indian Navy के द्वारा असल में दो अलग अलग बैचों के अंतर्गत खरीदा गया है। Indian Navy के तरफ से पहले बैच में जहां पे करीबन आठ ऐसे P8I एयरक्राफ्ट को खरीदा गया था, तो वहीं पे दूसरे बैच में करीबन चार ऐसे एयरक्राफ्ट को खरीदा गया है और अमेरिका के तरफ से अब तक सभी एयरक्राफ्टों का डिलीवरी भारत को कर दिया जा चुका है। और दोस्तों, इन बारह एयरक्राफ्टों के बाद Indian Navy के तरफ से और ऐसे एडिशनल एयरक्राफ्ट को खरीदने को लेकर कुछ सालों से इंटरेस्ट दिखाया जा रहा है और रिपोर्ट के मुताबिक Indian Navy करीबन छह एडिशनल ऐसे और एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े के लिए चाहता है। और Biden administration का फोकस ये है कि भारत को किसी भी तरीके से इन छह एयरक्राफ्टों के डील को लेकर मनवाया जा सके। दोस्तों, फिलहाल ये जो 12 P8I aircraft Indian navy के बेड़े में है, इसे दो स्क्वाड्रन के अंतर्गत दो अलग अलग क्षेत्र में Indian Navy के द्वारा डिप्लॉय किया गया है, जिनमें ईस्ट कोस्ट में Arakkonam नेवल एयर स्टेशन में एक स्क्वाड्रन को डिप्लॉय किया गया है, तो वहीं पे दूसरे स्क्वाड्रन को वेस्ट कोस्ट में Goa में डिप्लॉय किया गया है। और ये जो P8I maritime surveillance aircraft है, असल में ये जो एयरक्राफ्ट है ये बोइंग के 737-800 commercial platform के बेस पे ही बनाया गया है, जिसमें कि advance anti submarine warfare इक्विपमेंटों के साथ साथ long-range surveillance और intelligence gathering capability को भी जोड़ा गया है। और दोस्तों, Indian Navy के पास ये जो एग्जिस्टिंग P8I एयरक्राफ्टों का बेड़ा है, ये असल में Indian Navy को कई बार चाइना के जहाजों को ट्रैक करने में मदद कर चुका है। इवन एक तरीके से आप कह सकते हैं कि Indian Ocean के अंदर Indian Navy के ये जो सिचुएशनल अवेयरनेस और दुश्मन के जहाजों को ट्रैक करने का कैपेबिलिटी है, ये काफी हद तक ये P8I एयरक्राफ्टों के ऊपर ही निर्भरशील है। और इन एयरक्राफ्टों के क्षमता को लेकर भी Indian Navy काफी अधिक पॉजिटिव है और जिस तरीके से इन एयरक्राफ्टों को लगातार चाइना के जहाजों के खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा है, उसे देखते हुए ही एडिशनल एयरक्राफ्टों को Indian Navy के तरफ से खरीदने को लेकर तैयारी किया जा रहा है। जबकि वहीं पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि इन एयरक्राफ्टों को केवल मात्र चाइना के खिलाफ समुद्री क्षेत्र में ही इस्तेमाल नहीं किया गया है, बल्कि जब भारत और चाइना के बीच में डोकलाम में क्राइसिस हुआ था तब भी इन एयरक्राफ्टों का डिप्लॉयमेंट किया गया था और इन एयरक्राफ्टों के द्वारा चाइना के डिप्लॉयमेंटों के ऊपर नजर रखा जा रहा था। इवन साल 2020 में गलवान घाटी के क्राइसिस के दरमियान, मतलब ईस्ट लद्दाख के क्राइसिस के दरमियान भी नेवी के तरफ से P8I एयरक्राफ्टों का डिप्लॉयमेंट किया गया था। अब दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों के पास इस तरीके का सर्वेलेंस सिस्टम है कि ये दुश्मन के छोटे छोटे हरकतों के ऊपर भी नजर रख सकते हैं और एयरक्राफ्टों के पास इतने ताकतवर तरीन इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट है कि इन इक्विपमेंटों को जैम करना लगभग नामुमकिन है, जिन कारणों के वजह से Indian Navy के इन एयरक्राफ्टों को चाइना के ऊपर सर्वेलेंस रखने के प्रमुख हथियार के रूप में देखा जाता है। और इन एयरक्राफ्टों के कारण ही Indian Navy के Indian Ocean के अंदर जो क्षमता है वो भी बढ़ा है। और एडिशनल अगर छह और एयरक्राफ्टों को Indian Navy के लिए खरीदा जाता है तो ऑब्वियसली Indian Navy के क्षमता में और कई गुना वृद्धि होगा। अब दोस्तों, इन एडिशनल P eight आई एयरक्राफ्टों के सहारे Indian Navy के द्वारा अपने सर्वेलेंस कैपेबिलिटी को और एनहेंस किया जाएगा। मतलब फ़िलहाल जो 12 एयरक्राफ्टों के द्वारा Indian Ocean के अंदर सर्वेलेंस को किया जा रहा है, उसमें अगर और छह एयरक्राफ्ट बढ़ता है तो ऑब्वियसली Indian Navy के इस कैपेबिलिटी में कम से कम 50 प्रतिशत तक वृद्धि होगा। जबकि इसके साथ साथ Indian Navy को एक additional anti submarine warfare capability भी मिलेगा, क्योंकि ये जो पी एट आई एयरक्राफ्ट है, ये सर्वेलेंस के साथ साथ एंटी सबमरीन वॉरफेयर में भी माहिर है और इसमें सबमरीनों को ढूँढने के साथ साथ सबमरीनों को मार गिराने वाले हथियार भी है। और इससे भी बड़ा बात यह है कि इस तरीके के हथियारों के डील के साथ इंडो पैसिफिक में India के जो स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन है वो भी मज़बूत होगा और अमेरिका जैसे देश के साथ भारत के जो डिफेंस पार्टनरशिप या डिफेंस कोऑपरेशन है उसे भी कई गुना मजबूती मिलेगा। हालाँकि दोस्तों, इन एडिशनल पी एट आई एयरक्राफ्टों के अलावा Indian Navy अपने बेड़े के लिए करीबन नौ सी टू नाइन फाइव एयरक्राफ्टों के बेस पे बने हुए medium range maritime reconnaissance aircraft भी चाहता है, जो कि anti submarine warfare, long range surveillance, target acquisition और कई तरीके के अन्य मेरीटाइम फीचर्स के साथ लैस होगा। और दोस्तों पी एट आई एयरक्राफ्टों के साथ ये एडिशनल नौ C two nine five base aircraft जो है ये Indian Navy के क्षमता को और वृद्धि करेगा। दोस्तों यूएस के ये पी एट आई एयरक्राफ्टों को अगर देखा जाए तो इसे भारत और अमेरिका के अलावा क्वाड के ऑस्ट्रेलिया के द्वारा भी इस्तेमाल किया जा रहा है, जबकि इसके अलावा इन एयरक्राफ्टों का उपयोग Canada, Germany, New Zealand, Norway, South Korea और यूनाइटेड किंगडम भी कर रहा है। और कुछ रिपोर्टों के मुताबिक अमेरिका से इन एयरक्राफ्टों को साउथ कोरिया के तरफ़ से भी खरीदने को लेकर इंटरेस्ट दिखाया जा रहा है। और अगर दोस्तों साउथ कोरिया अपने बेड़े में इन एयरक्राफ्टों को शामिल करता है तो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि इंडो पैसिफिक रीजन में और एक ऐसे देश के पास इस तरीके के ताकतवर एयरक्राफ्ट होगा। हालाँकि फ़िलहाल अगर Indian Navy के बेड़े को देखा जाए तो Indian Navy को ऐसे एयरक्राफ्टों का आवश्यकता काफ़ी अधिक है, क्योंकि चाइना लगातार Indian Ocean के अंदर अपने जहाज़ और सबमरीनों को भेज रहा है और ऐसे जहाज़ और सबमरीनों के ऊपर 24 आवर सर्वेलेंस के लिए भारत के बेड़े में अधिक संख्या में मेरीटाइम सर्वेलेंस और रिकॉनेसन एयरक्राफ्टों का ज़रूरत है। अब दोस्तों चाइना के खिलाफ Indian Navy को जहाँ पे पी एट आई एयरक्राफ्टों के द्वारा मज़बूत किया जा रहेगा तो वहीं पे दूसरी तरफ़ नॉर्दर्न बॉर्डर में मतलब चाइना और पाकिस्तान के साथ लगे हुए भारत के बॉर्डर क्षेत्र में इंडियन आर्मी को और मज़बूत करने के लिए आनंद महिंद्रा के कंपनी महिंद्रा डिफेंस के तरफ़ से हाल ही में लाइट स्पेशलाइज्ड आर्मर्ड व्हीकलों का भी सप्लाई किया गया है। अब दोस्तों यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूँ कि इंडियन आर्मी अपने नॉर्दर्न बॉर्डर खास करके पहाड़ी क्षेत्र वाले बॉर्डर एरिया को और सिक्योर करने के लिए और यहाँ पे कम्युनिकेशन को मज़बूत करने के लिए काफ़ी बड़े मात्रा में लाइट स्पेशलाइज्ड व्हीकलों को खरीदना चाहता है और रिपोर्टों के मुताबिक मिनिस्ट्री ऑफ़ डिफेंस के तरफ़ से करीबन 1300 ऐसे व्हीकलों को खरीदने को लेकर ऑर्डर दिया गया है, जिसका लागत करीबन एक हज़ार छप्पन करोड़ रुपया है। और यहाँ पे दोस्तों आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि कई सारे ऐसे कंपनी है जो कि इंडियन आर्मी को अपने खुद के बने हुए ऐसे लाइट स्पेशलिस्ट व्हीकलों का सप्लाई करना चाहता है, लेकिन यहाँ पे सफलता अब तक केवल मात्र महिंद्रा कंपनी को ही मिला है। दोस्तों रिपोर्टों के मुताबिक दावा किया जा रहा है कि ये जो लाइट स्पेशलाइज्ड व्हीकल है ये असल में रोबस्ट ब्लास्टिक प्रोटेक्शन मतलब B seven stowage level two protection के साथ है और ये चार क्रू मेंबर और उनके बैटल लोड को कैरी करने में समर्थ है। इस तरीके के व्हीकल करीब करीब एडिशनल 400 किलोग्राम के पेलोड तक को कैरी करने में समर्थ है और इन व्हीकलों में करीबन 3.2 लीटर मतलब 215 हॉर्स पावर के मल्टी फ्यूल डीजल इंजन का इस्तेमाल किया गया है जो कि four by six automatic transmission systems के साथ है। दोस्तों ये व्हीकल अलग अलग टेरेन में मतलब कई तरीके के टेरेन में इस्तेमाल हो सकता है, चाहे वो पहाड़ी एरिया हो, समतल भूमि हो या फिर डेजर्ट वाले एरिया हो। और इन्हीं कारणों की वजह से इन व्हीकलों को एक परफेक्ट व्हीकल के रूप में भी देखा जा रहा है जो कि फोर बाई फोर फ्रंट और रियर डिफरेंट लॉकिंग सिस्टम्स के साथ है। और दोस्तों इन व्हीकलों का पेलोड कैपेसिटी भी करीब करीब एक हजार किलोग्राम तक है। मतलब दोस्तों आप लोगों को अंदाजा लग गया होगा कि ये जो फोर बाई फोर व्हीकल है या फिर लाइट स्पेशलाइज्ड व्हीकल है ये कितने ताकतवर तरीन और कितने एडवांस टेक्नोलॉजी वाले व्हीकल है। फिलहाल तो कितने संख्या में इन व्हीकलों को इंडियन आर्मी के बेड़े में शामिल किया गया है इसके बारे में कोई डिटेल जानकारी नहीं है। पर दोस्तों ये जो तेरह सौ व्हीकल है इसका डिलीवरी साल दो हज़ार इक्कीस से लेकर साल दो हज़ार पच्चीस के दरमियान समाप्त करना है और अब साल दो हज़ार चौबीस चल रहा है तो इसका मतलब है कि करीब करीब आधा के आसपास व्हीकलों का डिलीवरी तो अवश्य हो चुका होगा। दोस्तों इन व्हीकलों को लेकर फिलहाल पब्लिक में जानकारी काफी कम है, पर रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि ये जो व्हीकल है ये करीब करीब ढाई हजार किलोग्राम वजन का मतलब 2.5 टन वजन का है और इसका लंबाई करीबन 4.4 मीटर जबकि चौड़ाई 1.96 मीटर और हाइट 1.98 मीटर है। और ये व्हीकल मैक्सिमम 120 किलोमीटर पर आवर के ऑन रोड ट्रैवल कर सकता है। और दोस्तों ये जो स्पीड है ये काफी अधिक स्पीड है, हालांकि ऑफ रोड कंडीशन में इन व्हीकलों का जो रफ्तार है वो थोड़ा कम होगा। पर एक तरीके से दोस्तों आप कह सकते हैं कि नॉर्दर्न बॉर्डर में मतलब चाइना के साथ लगे हुए क्षेत्र में अगर इंडियन आर्मी के तरफ से ऐसे व्हीकलों का डिप्लॉयमेंट किया गया है तो आर्मी को इससे काफी सुविधा होगा, खास करके आर्मी के जो पेट्रोलिंग और एक जगह से दूसरे जगह जाने का जो सुविधा है वो बढ़ेगा। और वहीं पे दोस्तों ये जो व्हीकल है ये इंडिजीनियस तरीके से बनाया गया है, जिसका मतलब ये भी है कि इससे भारत के इंडिजीनियस कैपेबिलिटी भी बढ़ेगा। हालांकि इसके अलावा रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि यूएन पीस कीपिंग फोर्सेस के लिए भी कुछ व्हीकलों का डिलीवरी महिंद्रा कंपनी के तरफ से किया गया है, हालांकि कितने संख्या में किया गया है इसके बारे में भी फिलहाल कोई जानकारी नहीं है। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि ये जो लाइट स्पेशलाइज्ड व्हीकल है ये इंडियन आर्मी के पेट्रोलिंग और रिकॉनेसेंस के साथ साथ ट्रूप्स कैरिंग कैपेबिलिटी को किस तरीके से बढ़ा सकता है, कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते हैं समाप्त, किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।